यदि आप धर्ति का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो आप यह जरूर सोच रहे होंगे कि आप कश्मीर के श्रीनगर की डल जिल में पानी पर तेरते हुए हाउस बोट में कम से कम एक राज जरूर बिताएंगे यदि आप डल जिल में इस्तीद हाउस बोट में रुखना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में हाउस बोट से जुड़ी सारी जानकारी विस्तार से देंगे परन्तु उससे पहले जरूरी है कि आप कश्मीर यातरा की हर छोटी से छोटी जानकारी प्राप्त कर लें जम्मू कश्मीर की गर्मियों की राज़दानी श्री नगर देश का एक प्रमुक परियटन स्थल है यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर के से पहुँचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डलजील, खुपस्रत गार्डन और हाउस बोट के लिए प्रसिदья श्री नगर में इस्तित डलजील चारओ ओवर से मुगल गार्डन से गिरिए और इसमें हाउस बोट इस्तिते तते शिकारे चलते हैं गोर्थलब है कि श्रीनगर सडक मार के जरिये पूरे देश से जुड़ा हुआ है श्रीनगर बस के जरिये आसानी से पहुचा जा सकता है श्रीनगर तक दिल्ली, पंजाब, हर्यना आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवर श्रिनगर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रिनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रिनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रिनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपे है तथा 18-19 घंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्रिनगर 246 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपे है बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुशने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी थकान मिटा देती है एसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुट्फ आप हवायातर में नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रीनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोट तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोपलेन से श्रीनगर पहुशना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरी दिल्ली से नौन स्टाफ फ्लाइट से श्रिनगर पहुचने में करीब तेड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महीने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं दिल्ली से श्रिनगर का नौन स्टाफ फ्लाइट का किराया केवल 2500 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टाफ फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लैन से जाने में आपका बहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रिनगर जाइए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आदी, एरलाइन्स, दिल्ली से श्रिनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेट करती हैं श्रिनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउसबोर्ट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं हाउस बोट का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ लगजरी हाउस बोट का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार हाउस बोट चुन सकते हैं यदि आप आनलाइन हाउस बोट बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि आनलाइन साइट्स बहुत भारी डिसकाउंट देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बजाए हाउस बोट ही बुक करें हाउस बोट पर आपको ब्रेकफास्ट लंच तता डिनर की भी सुविधा मिलेगी परन्तो आप हाउस बोट पर केवल ब्रेकफास्ट का ही पेकेज ले क्योंकि हाउस बोट का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तच नौन वेज रिस्टोडेंट है, आप हाउस बोट की बजाए वहाँ लंच या डिनर करें हाउस बोट पर चेक इन करने के बाद आप हाउस बोट पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को निहार सकते हैं, तथा हाउस बोट पर घूम सकते हैं, शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाओ के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े पान सो रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो कॉस्ट आट सो रुपे होती है यह कॉस्ट पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिकतम चार लोग बेट सकते हैं तथा यदि आप चार से ज़्यादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राये पर लेने होंगे शिकारा आपको हाउस बोट से पिक करेंगे तता वापस आपके हाउस बोट पर ही ड्रॉप करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी आप हाउस बोट के लावा शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकडों शिकारे टूरिस्ट के इंतिजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं शिकारा राइड के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रेस्टोरेंट वेजिटेरिन हैं खाना भहुत स्वादिस्ट है तता रेट भी रिजनेबल हैं यह रेस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्रंखला के पास इस्तित हैं रात में आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती नहारें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मिर में पहला दिन समाप्त होता है दूसरे दिन आप सुभा हाउस बोट पर ब्रिक्फास्ट करें तथा अपना सामन पेक करें तथा पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें हाउस बोट से आप नाव के द्वारक किनारे पर आए तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती हैं उनमें से एक कवा पहलगाओं जाने के लिए बुक करें श्रिनगर से पहलगाओं की दूरी लगभग 152 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 2500 रूपे है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवंतिपूर रूइंस दिखाता हुआ ले जाएगा अवंतिपूर रूइंस ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंति वर्मन द्वारा निर्मित भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परनतु फिर भी देखने लायक है पहल गाउं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे ढबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहल गाउं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तता सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.30 बजे तक आराम से पहल गाउं पहुँच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेकिन करें शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते हुए पिए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुभर पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेथवा वेली तथा अरू वेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनो स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंद्रा सो रुपे से आठा सो रुपे की बीच है पहल गाओं से चंदनवारी केवल पंद्रा किलमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड, जूमते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहां अप्रेल से अक्टूबर के महीने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं स्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजर आये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बहद आकर्शक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से गिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरो वेली जाईएगा आरो वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचों बीच एक नदी है जिसके किनारे आरो गाओं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदि कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीड़ जिसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाओं में बस जाएं आरो वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरो वेली के बाद आप पहल गाओं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रिकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहल गाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहल गाओं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्षी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्षी पुला देते हैं टेक्षी का किराया पच्छी सो से 3.000 रुपए के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह दस बजे भी पहल गाउं से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप γل مर्ग पहुचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गल मर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक्त की है तो वहा आपको बहुत सच्ति पढ़ेगी परंतु गल मर्ग पहुचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं होटल वाले बहुत ज़्यादा रेड बताएंगे जो 3000 से 4000 रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको 1500 रुपे में रूम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहाँ के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था ये होटल वाले आपको लुट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकरती की गोद में चाहे नाश्ते का आननले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर घुमाएं रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समापत होता है अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात स्टार्टिंग पांट तक भी जा सकते हैं गंडोल राइट के दो फेज होते हैं, पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है, इसका किराया 740 रुपए है, सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवात तक का होता है, इसके किराया 950 रुपए होता है, यहा किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है, यह कुल सो केबल कार हैं एक केबल कार छे लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगबग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज वन या फेज टू पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है तथा महीं पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज वन पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं फेज टू पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा थक जाएंगे एक महतुमन बात गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश भर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुल च्छटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ँटेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी के yapıl 50 किलमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीछ है तता होटल बुक कर रखिये तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रिनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रिनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्च देखने चाहिएगा यहां गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्रीनगर में चश्मेशाही निशानदबाग तता शालीमार भाग घुम सकते हैं इन तीनों बागो को ही संमिलित रूप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल ज्जिल के किनारे ही स्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेमपल देखने जाएं लोटते समय आप शिनगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शौपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्थगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात साथवे दिन आप जल्दी ब्रिकफास्ट कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रीनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रीनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे इस्तित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जरनी इंजॉई करें अब हम आट दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिविक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गुमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्सप्लोर इंड़िया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा